यह अधिने जबर बेस्ट शानदार और नजएदार पिसम के लिए विलाब जामन है और यह होम मेट है यह सारे की सारे चानिक जरूरी स्टेप्स है वो स्टेट्स में आपनों के साथ शेयर करें दूलियों के बड़ान वपन फ़पन तो किसी भी स्टेक को मिस्मत किजिएगा कि इसमें इसे भेर सारे टेक्निकल बाते हैं पॉइंस हैं कि जिसमें अमल करते हैं आप इसको बहतरीन बना सकते हैं कि देखें इसको में हल्का हल्का दबा रहे हैं और इतने सॉप्ट हैं और इतने स्पॉंजी हैं वापिस से लिए अपने जलाते आ रहे हैं और इसमें से में लिकलता हुआ शीरा इससे लिए आपनो गन्दा जलगा सकते हों कि लिए कि जारा सौट है नरम है तो देखें आपनो अब मैं आपको ये अंदर से भी दिखा दूँ कि किसी भी किसम के गृति इसमें नहीं है यह देखें माशाइला बेहतरी नरम जो आपको बादार में मि आपको बिसमें लाहिए रहीं असलम अलेकों और वेल्कम टू माई चानल तो आज मैं आपनों के साथ यह से कि रिस्पी शेयर करने जानूं सबसे पहले जरूरी चीज़ शीरा तो शीरे के लिए मैंने दो कपचिनी जो है वो ले दी है अपने प्रेंगें और यह में दो कप ही इसके इंदर पानी डालें जिसकब से शीरा आप चीनी नापे उसी कब से आपनी पानी जो है वो लापना है कोई एक तार दो तार इसके चक्कर में ना पढ़ें यह मैंने डाल दिया साथ ही मैंने इलाइची कूट के डाल दी और तपने के लिए चूँगी तोड़ी दिर के बाद चीनी इविल चुटी है यह बिल्कुल रेडी है चीना गाड़ा होगा तो वो गुलाब जामनों के अनल एग्जॉट नहीं हो पाएगा और इस बात पहुंने शाद आपने जहीं ना रखिए अब यहां पर यह मैं इसका जो उसके जो बॉल्स है उसके मिक्स की जान और इसके साथ ही में 2 टेबिस्पून वजीद जो है वो डाल रही है यह एक्जेक्ट मेजियरमेंट है पहली मरतबा बनाएं तो इससे ही बनाएं यह दो टेबिस्पून के मरावने इसमें डाले हैं लेगा और यह 1 टी स्पून भर कि मैंने बेकिंग पाउडर जो है बोडा को है रेसिपी में जो कभी बेशि है वो सिम्ना किजएगा ए गड़ा सामेंगी बेशित में बना लिया और यह 1 टीब्ल स्पून भर कि घी जो है वो डाल गिए प्लोटम दो टेबिस्पून इसके अंदर जाएगा अब यह एक अंड़ अंडा एंदे का साइज जो है वो में शामिल करूंगी चुरू से में डाला यह देखें इसको में खटा करने की कोशिश कर रही हूं यह देखें और यह नीचे बेखर के जा रहा है तो इस टेज़ पे आप लोग 2-3 टेबल स्पून जो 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 जूद होता है वो आप लोग डाल दे कंसिस्टेंसी जो है उसको तेखें अगर यह बहुत ज्यादा आप्लोगों का सकत है गलाभ जाव जामिल के एपस्प्वी हैं और इसके बाल्स जो है उत्मेट्स पर रहे है यह खोशे के लाव मिस प्रिए नहीं नहीं हैं तो इसलिए यह दो टबस्पून के घी लेना है जो हम लोग शुरू में अडा देंगे जो डूसा है तक विलने के दोरान अधर आएंगे अगर आप लोहां का मिक्स है क्लिए आप जब इसको मिक्स है हो भूल कि इसे क्रेक्स करेंगे यह जएसे को हुआ लेगे इसे हुआप देंगे आपके गुलाब जामन जो हैं वो सही नहीं बनेंगे वो फूलेंगे भी नहीं तो इसलिए आपका जो मिक्स है वो थोला सा नरम हो तो इस दोरान में इसमें दो से तीन टेबल स्पून दूज जो है गोडाल दिया यह जो आम मिल्क होता है लिक्विड मिल्क और की बात ने कर है तो मैंने वो डाला और इस तरह से जो मेरा विल्क जामन ओंका में तो रहसा नरम पर गया इस वाजा से गिने इसके दुरान वो जो दूसरा टेबल स्पून घी था वो डाला था कि वो हातों के साथ चिपके नहीं तो इस तरह से जी स्मूध डो जो है इसको मैंने बना रह चूठे चूठे बाल्स जो है महें बना रहे है कि रिकर चूठे में बनाई जॉचे अच्छक कषिछा से फूल जाते हैं यह को राउंड बॉल जो है वोना यह सारे मेने यहां पर तयार करके रख दिये हैं अब आते हैं हम इसके फाइं की तरफ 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 के लिए आपका तेल जो है या घी उसका तुप्रेशर बहुत से ड़ा हाई ना हो यह एक मेर डाल दिया है और नीचे तही में जाके बैड होगा वो फोरां से बाहर से पक के उपर आ जाएंगे अंदर से कच्छे रहेंगे गुट्ली बनेगी आप शीरे में डालोगे तो शीरा एग्जाब नहीं कर पाएंगे तो इसलिए टंप्रेशर का खास खया जो है रखें आपके तेल का टंप्रेशर इतना हो कि इसमें हलके हलके बबल साइब से निकलने लगे लेकिन वो यक दम उपर ना है यह पहला जो मैंने डाला ता वो देखें उन पर आ चुका है दाकी अभी तक नीचे पढ़े हैं यह देखें आंच इतने आंच में में इसको फ्राइब कर लिए और जैसे जैसे तेल जो है वो गरम हो रहा ह जो है सपर एक एक है करके इ algé आ रहे है लागा बेसी तरह से हितने टंपरिचर पर आपना में इसको फ्राइब करना होता है वह देखें ओ भर और उपकर बनी फूल भी रहे हैं अपने डाल डाला वह पर थारु आप आप ऑने जब में और को जो है इस तरह आप में ऐसना है या अल्का साव ब्राउन इदे के आ जो का है अमें इस कुराद होंगी शीरे में शीरा जो है वापका नीम गरम और गुलाब जामन आपके बिल्कुल गर्म हो तैल से काले फ़ोरं से नीम गरम टे डाले दे के सारे में डाल दिये और इसको में नेच चमछ की मज़सी नीच बिल्कुल गरम और गाढ़े शीरे में कभी भी गुलाब जामन जो है वह ना डालें कि गाढ़ा शीरा कभी भी गुलाब जामनों के अंदर एगजाब नहीं होता और अगर आपका शीरा बहुत ज्यादा खुलता हुआ गरम वह तो आपके जो गुलाब जामन है उसकी टेक्स् में पढ़े थे उमीद है कि आप लोगों को यह जो वीडियो है लिए पसंद आई होगी पसंद आती है तो लाइक करें शियर करें चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करें यह देखें लेको नरम नरम गुलाब जामन बाजार वाले से भी अच्छे इन्शाला परूंके में बनेंगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्या अगर पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें और शियर करें